हेलो दोस्तों स्वागात है आप सभी का हमारे चैनल HD Only में दोस्तों एक बार फिर हम आप सभी के लिए कर आ गए है इस्टन रेलबे यूनिट से दिक टूटमेंट दो भरती 2024 का नोटिफिकेशन इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास 12 और साथ में आईट पास 12 में रखे गए हैं तो 315 एसमें पद रखे गए हैं फाम की जो लास्ट दे थे तो तेस एक्टूबर को रखी गई है यानि कि तेस एक्टूबर तक आपको आपको अपलाई कर देना है और साथ ही दोस्तों इसमें बांकी क्राइटरिये क्या रखा गया है जैसे कि लिम सबसे करते हैं आज के वीडियो तो दोस्तों हम इसका सब पहले नोटिफिकेशन देख लेते हैं इस्टन रेलवे रेलवे रिकूट्मेंट सेल कोलकाता और हां दो सबसे करेंगे हैं अगर आपको अपना है तो आप लोग हमारा टेलिग्राम चैनल जारू करिजिए और साथ तो आप लोग वहां ते वह सारी चीज़े भी देख सकते हैं तो इसलिए आप लोग टेलिग्राम चैनल जारूर कलीजिए फिर दोस्तों इसमें आगे हम देख लेते हैं क्या दिया गया है तो नोटिफिकेशन फॉर इंगेजमेंट आप एक्ट अप्रेंटिकेश्स फॉर ट् इसमें तो नाव नाव सप्तमबर तो जोज़र चौविस को इसका जारी किया गया है वहीं ओपनिंग देट यानि कि फाम जब आनलाइन आपको तब इस्टार्ट हो गातो वह 24 सप्तमबर से स्टार्ट हो जाएगा और आम की जो लास्ट डेट रखी यह देश देश अक्तू अप्रेंटिशेस एक 1961 एंड अप्रेंटिश सीप रूल जारा है जो भी एलिज्वल कंडिडेट्स हैं जो इसमें मागा गया हो कंप्लीट करते हैं तो लोग इसका फाम अप्लाइब करते हैं साथ इसका जो फाम है वह आपको केवल और केवल ऑनलाइन मोड से ही फिर इसमें आगे दियेगा है दोस्तों को दा ओनलाइन लिंक विल वी लाइव ऑन दा ओफिसल वेबसाइट यानि की ओफिसल वेबसाइट पर जो की लिंक अबलेवल होगा वह 24 वह 24 सप्तमबर दोजार 24 से स्टार्ट हो जाएगा और जो फाम की लास्ट डेट तो 33 अक्ट वाइस डिवीजन से कितनी ने साथ यह सारा धिटेल यहां दिया गया है तो हम देख लेते हैं टोटल करके तो जो इसमें जर्नल करें कि लिए है तोटल पदोग संख्या दो सबस्टार रखे गई है तोटल पदोग संख्या देखे तो शह सब्सक्राइब रखे गए है उसके वाद इसमें आगे हम देख लेते हैं जो अगला डिवीजन है वह है लिलुवा बर्क्सॉप तो यहां दोस्तों ट्रेड नेम और यहां कटेग्र संख्या जोटल पदोग संख्या करें तो इसमें आगे देख लेते हैं तो अगली जो इंदेख़न है वह है लिजन यहां तो इसमें जर्राइज प्राइबर अगल तो टोटल जो पदोग संख्या तो जर्नल कटेगरी के लिए 66 पद रखे गई हैं उसके पद इसमें अगली जो मालदा डिवीजन है तो टोटल जर्नल कटेगरी बात करें तो 57 पद रखे गया है यहां दोस्तों जर्नल कटेगरी यह सभी कटेगरी वाई से पोस्त देख लेते हैं तो टोटल कटेगरी के लिए रखा गया है इसमें अगली वर्कसाप रखे गया है तो जमालपूर वर्कसाप है यहां भी दोस्तों कटेगरी वाई से देख लेते हैं दिये गया है कितनी क्या रखी गई है तो सबसे पहले जनरल कटेगरी के लिए 278 पोस्त रखी गई है और हां दोस्तों अगर आप लोग को कटेगरी वाई तेक पोस्त के आर्म जानकारी लें नहीं तो आप लोग पीडियों के माद्यम से पुद देख सकते हैं क्योंकि गर हम इसके बारे में बताने लगे तो वी इसको क्या रिजर्वेशन दिया जाता है तो यह सारा चीज है पर संब बेंच्वार डिसो यानि पी डावलू बीडिक अगरे बताया गया है यह सारी चीज है फिर एलिजुलिटी कंडिशांस यह हम देख लेते हैं एज लिमिट यानि एज क्राटिरिय के रखा गया है तो अगर आप यह स्टी जाएगी वहीं अगर आप पर संब्स यानि की पीड़ बीडी कंडिएट है तो दस साल की चूट दी जाएगी फिसका यहां दोस्तों एजुकेस्टनल क्वालिपिकेशन की बास कर लेते हैं इसमें क्यास्ट क्वालिपिकेशन नेटी गई है तो यहां पर सब्सक्राइब करते हैं तो यहां नीचे मेडिकल फिटनेस की बात की है मेडिकल फिटनेस के वारें बताया गया है तो मोड अप्सलेक्शन जो मेरी टादार पर सलेक्स्टनिक में किया जाएगा यहां नीचे दिया गया अपर कंडिडेस्ट अप ट्रेंग लॉट आप यूनिट ऑफ इस तन रेलवे बिल बी ऑन दबेशी साफ मेरी प्रिपेर यानि कि मेरी बेस्ट के आपको जो की सेलेक्शन किया जाएगा रिस्पेक्ट आप आल इलिग्वल कंडिडेट्स कू अप्लाइए अगेंस दा नोट दिया गया है नीचे फैरा फाइब में इस बेस्ट के आपका सेलेक्टन किया जाएगा विल भी फॉलोट पर डिटर्माइनिंग दा मेरी इसी रूल को फॉलो करके मेरी तैयार की जाएगी फिर दोस्तों इसमें आगे है इस एनी कंडिडेट्स फिल्स आप रॉंग डिटेल अगर आप में से कोई भी कंडिडेट गलत जानकारी अपने वारे में देता है तो देन ही जो चाहे हर हो यानी मेल हो या फीमेल कंडिडेट्स विल भी इस सून इस दा डिस्क्रेपेंसी कंस इन दा नोटीस आप रेलवे एड्मिस्ट्रेशन यानि कि आपका जो आम है वो कं सब्सक्राइब करेंगे और दोस्तों इसमें नीचे करेंगे और दोस्तों इसमें नीचे करेंगे किस प्रकार से आपका जो नंबर है वो डिवीजन यानि आपकी मायरिस किस प्रकार से त्यार की जाएगी तो यहां देखिए बताया गया कि मान लीजिए अगर आपका एक ग्यामपल के रूप में कि आपका 10th में 480 पॉइंट हाइवेट है ठीक है उसके बाद इसमें जो आ सब्सक्राइब करेंगे कंडिडेट को सौट लिस्ट बनाने में उसके बाद हम इसमें अप्लिकेशन फीस की बात कर लेते हैं अप्लिकेशन फीस कितनी रखीगे तो जर्नल ओवी सी यहां नहीं रखा गया है तो इसको आपको अपलाई कैसे करना है वह यहां दिए गया है यहां लिए प्रद्ट हुए चैनल पर इसके बारे में फिर से एक बात आपको रिकॉल जरूर करा देंगे तो आप लोग इसका उनलाइन फाम आप लाइक कर तकते हैं उसके बाद इसमें आगे हम बता देते हैं दोप कि आपको डाकुमेंट लोगे रख रख किया कि इसके इसके बाद इसमें आगे है इसके आपको सिलेचर अपना अपलोड करना है फिर दोस्तों इसमें अपना इसके अपना 10 की मासीट को आपको अप्लोड करना है इसमें आगे हम देख लेते क्या दिया गया है अदर इंपोर्टेंट तर्म संद कंदीशन यानि कि आपकी जो इस्टीपेंड यानि सेली जो है वो क्या रहेगी यहां बताया गया है इसमें आगे बताया गया है कि हाओवर 20 परसंट इसमें से जितनी वेकंसी है इसमें से इसका 20 परसंट जो पोस्ट है उनको यह फिल करेंगे लेवल वन के रूप में तो उनकी जो पर्मानेंट के रूप में सेलेक्स किया जाएगा यहां इसमें में संट किया गया है पाकी लोग इसका जो भी इंटेस्टेट के रेट हों तो वह लोग इसका हाम जो है वह अपलाई करते हैं जो लोग भी इलिजल्टी और क्राइटेरिये कंप्लीट रखते हैं बाकि दोस्तों अगर हमारे दोरा सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लिजे और साथ इवल आइकन वी प्रेस कर लिजे क्योंकि हम आएते ही गरण्डी आप्डेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं तो मिलते हैं दोस्तों एक्टी वीडियों तब तक के लिए धन्यवाद